नमस्कार दोस्तों पाकिस्तान ने सूपर ओभन में जीता स्रिलांका खिलाब वर्ल्ड कप का है वोल्टिज बला महा मुकाबला तो दोस्तों आप देखना चाहते हैं पाकिस्तान ने ये सूपर ओभन में कैसे महा मुकाबले को जीता तो इस वीडियो को लैक करिए और चैनल क जहां दोस्तों स्रीलंका ने टौह जितकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला लिया और दोस्तों पहले बल्लेबाजी करती हुए स्रीलंका ने पाकिस्तान टीम के सामने सांदार 204 रनों का लक्ष रखा जहां दोस्तो स्रिलंका टीम के खतरनाक बल्लेबाज लीट अंदास का तुफान देखनों को मिला उन्होंने दोस्तो 64 गंदों का सामना करती हुए सांदर 45 रंकी ताबरतुर बल्लेबाजी की और दोस्तो मीडिल आउडर में महमुदुला और साकीबुल हसन का तुफान देखनों को मिला जहां दोस्तो महमुदुला ने 70 गंदों का सामना करती हुए सांदर 46 रंकी बिस्पोटक बल्लेबाजी की दोस्तो उन्होंने अपने पारी के दोरान 6 चोकी और 1 चोकी लगाए जबकि दोस्तो महमुदुला का साथ देरह साकीबुल हसन अपने विस्पोटक अंदाज में 43 रंकी खतरनाक बल्लेबाजी की और दोस्तो इसके बाद सिर्लंका टीम की कोई भी बल्लेबाज पाकिस्तानी गेंदबाजी में साइनसा अपरिदी और महम्मद वसीम जुनियर का तुफ़ान देखिनों को मिला जबकि दोस्तो उन्होंने 3-3 विकेट हासिल किये और दोस्तो उन्होंने हरिस रॉप ने अपने खतरनाक अंदाज में दो विकेट जटके लेकिन दोस्तो आपको बता दे जब पाकिस्तान टीम ने इस चेज को हासिल करने के लिए मैदान में उतरी तो या महमकाबला एक सूपर अभर में चली गई जिसके चलते पाकिस्तान टीम ने या महमकाबले को अपने नाम कर लिए